नमस्कार, प्रदेश के मुखिया बार बार रेडियो और टेलिविजन पे आकर ये संबोधन देते हैं कि प्रदेश में कोई भी व्यक्ति भूका नहीं मरेगा, सब तक भूजन पहुचाए जाएगा लेकिन हम आपको राजधानी भूपाल का ही कुछ नजारा सामने दिखा रहे हैं, इसको देखकर आपको अंदाजा लग जाएगा कि इसी को कहते हैं दिया तले अंधेरा दसर राजधानी भूपाल के राहोल लगर की जुगी बस्ती के लोग सड़कों पर उतर आए हैं, उनका कहना है कि वो भूकों मर रहे हैं और सरकार कुछ नहीं कर रही कंट्रोल में जाने पर किसी को रैशन मिलता है और किसी को यूवी लोटा दिया जाता है कंट्रोल देने वाले अभधर विवहार करते हैं, खराब गेहू और चावल बाटा जा रहा है और उनको शिकायत करने पर उनका ये जवाब होता है कि अगर जरूरत है तो लें वरना वापस लोट जाए प्रशासन और शासन का ध्यान केवल भाशनवाजी में ही है पुरा शाहुल लगर में, अभी गाड़ी आईती सर एक मेने के बाद, तो वह भी हम लोगों को सब लाइन में लगे थे पुल दो-दो किलो आटा दिया और उसमें पारसत के पास फाइल गई है कि मतलब 15-15 किलो बाटा है तो सर कोई नने बोला कोन एक मतलर वह बोलते हैं धूइस पंडित, बोलते हैं उनको दो किलो अटा है को आड़ा है कहां जाएं कहां खाएं कुछ भी नहीं मिला आज 22 तेज दिन हो गए हमाली है बच्चों को क्या खिलाएं आप बता हमारी कोई सुनता नहीं है रासा नाता किसी को मिलता किसी को नहीं मिलता पर्ची हो इसके पास में उसको मिल रहा है जिसके पास में पर्ची नहीं उसको भग अबादे दे